हेलो एवरीवन, आज हम करने वाले हैं class6 की जो आपकी मैथ्स की न्यू बुक है उसका चैप्टर नंबर 8। तो ऑलरेडी हमने बहुत कुछ कर लिया था उसमें, अब आगे हम रेक्टेंगल के बारे में और भी पढ़ने वाले क्या हैं। यहाँ पर जैसे फर्स्ट ऑफ ऑल दिया है construct a rectangle A B C D with A B जिसमें आपका 7 सेंटीमीटर है and B C 4 centimetre है। Imagine X to be a point that can be moved anywhere along the line A D. तो ये वाली जो लाइन है इसके अकॉर्डिंग ये एक्स पॉइंट कहीं भी हो सकता है, कभी यहाँ स्टार्टिंग में होगा, कभी लास्ट में होगा, कभी यहाँ हो सकता है, कहीं भी हो सकता है। सेम इसी तरह से एक वाई पॉइंट है जो बी सी लाइन पर कहीं भी आपका मूव कर सकता है। तो ये देखो अलग-अलग जगह पे वो क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। कहीं पर वो यहाँ पर है, 4 सेंटीमीटर दे दिया तो यहाँ तक हो गया, कहीं पर ये बिल्कुल इस लाइन के ऊपर है, कभी ये जो है इस तरह से हाफ हाफ में है, तो कहीं भी वो मूव कर सकते हैं। At which position will the point X and Y will be their closest? तो कौन सी पोजीशन है जब एक्स और वाई जो है बिल्कुल पास में होंगे, क्लोजेस्ट होंगे। तो देखो जितना वो ऐसे नीचे नीचे जाएँगे, ठीक है, उतनी ही उनकी लेंथ क्या होगी, बढ़ती रहेगी। अब इस पॉइंट पे तो वो आ ही नहीं सकते हैं, यानी कि इस पॉइंट तक जाते हैं, यहाँ पे सबसे ज़्यादा लेंथ होगी। देन धीरे धीरे जैसे जैसे वो ऊपर की तरफ आएँगे इस तरह से उनकी लेंथ बढ़ती रहेगी। उनकी लेंथ सबसे कम कब होगी, जब वो दोनों बिल्कुल इस तरह से हो, बिल्कुल स्ट्रेट होंगे, तो इस टाइम पर होगी इनकी सबसे लेंथ कम। और सबसे ज़्यादा कब होगी, जब एक्स यहाँ पर होगा और वाई जो है आपका इस पॉइंट पर सी के पास होगा, तब होगी इनकी सबसे ज़्यादा लेंथ। तो क्लोजेस्ट कब होंगे, जब वो एक्स और वाई जो है आपके ए के इक्वल एक्स होगा और बी जो है वाई के इक्वल हो जाएगा, तब वो क्लोजेस्ट होंगे, ठीक है। नाउ और सबसे दूर कब होंगे, जब ए जो है एक्स के इक्वल होगा और वाई आपका सी के इक्वल होगा उस टाइम पे। What does your intuition say? Discuss with your classmate. Now verify your guesses by placing the point X and Y. अब आपको जो भी आपने गेसेस किए हैं उनको आपको करना है वेरीफाई कि किस तरह से क्या-क्या हो सकता है या कैसे आपका आंसर आएगा, ठीक है। अ, X and Y on the side and measure how near और फार दे आर, कि कितने पास और दूर वो हैं। The distance between X and Y can be obtained by measuring the length of line XY. So distance हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, एक्स वाई के लेंथ से कि कितना है उनका। How does the minim, uh, mini, oh, sorry, minimum distance between the point X and Y compare to the length of AB? AB के कंपेयर करके अगर हम करें तो उनका मिनिमम डिस्टेंस कितना है। Now change the position of X and Y. X और वाई का पोजीशन चेंज करो। If there are, oh, sorry, if there are other position where they are at their nearest or farthest. तो पोजीशन चेंज करते रहना है, जब चेक करना है कि यहाँ पर एक्स वाई ज़्यादा है या फिर यहाँ से इनका डिस्टेंस ज़्यादा है या फिर यहाँ पर मैं रखूँ तो कम हो रहा है या यहाँ पर कम हो रहा है, इस तरह से आपको अलग-अलग करना है।
Now how will you keep track of the length X Y for different position of X Y? Here is one way of doing it. एक तरीका इन्होंने क्या किया, सपोज करो कुछ पोजीशन है एक्स एंड वाई की, जैसे X is 5 millimetre, M M का मतलब होता है millimetre away from A, and Y is 3 centimetre away from B, तो एक्स वाई क्या हो जाएगा? तो अब देखो इन्होंने नीचे क्या किया है, आपको लिखना है, जैसे यहाँ दिया डिस्टेंस ऑफ एक्स, एक्स की डिस्टेंस कितनी है 5 मिलीमीटर और वाई की डिस्टेंस कितनी है 3 सेंटीमीटर। सेम इसी तरह से हम सबका यहाँ पर डिस्टेंस लिख लेंगे जैसे यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर 3 सेंटीमीटर आएगा। नाउ यहाँ हर जगह पे हमने इसका डिस्टेंस लिखा, इस तरह से आगे आगे आप इसको करते रहोगे and so on. In each of these case observe how the length X Y compare to the length of A B. अब आपको देखना है कि ए बी से अगर आप कंपेयर करोगे तो इनका डिस्टेंस में जो है कितना फ़र्क है, ठीक है। मतलब आपको जब ये यहाँ यहाँ पर है तो आपको लेंथ देखनी पड़ेगी, मेजर करना है आपको स्केल से, एंड ए बी की लेंथ तो आपको दी हुई है इतनी है, वो तो चेंज होगी नहीं, लेकिन आपको एक्स वाई की जब भी लेंथ वहाँ दिखेगी तो वो आपको मेजर करनी है कि कितनी है, एंड मेजर करके यहाँ पर लिखनी है इतनी है, और उसके बाद कंपेयर करना है कि ए बी से ज़्यादा है या फिर कम है। The shape of four sides figure A B Y X, और उसकी जो है फिर आपको फिगर भी फाइंड आउट करनी है। जैसे अब यहाँ पे देखो ये जो क्वेश्चन था, अब इन्होंने क्या बोला है, ये आपकी अलग-अलग फिगर्स यहाँ पे बन जाएंगी। जैसे ये देखो, अब ये जो फिगर बनेगी ए बी ए वाई और एक्स, ये फिगर बन गई ना एक। सेम इसी तरह से यहाँ पर एक फिगर बनेगी। तो ये कौन-कौन सी फिगर बन रही है ये इनके बारे में यहाँ पर पूछना चाहते हैं। तो ये देखो थोड़ा सा रेक्टेंगल है, लेकिन यहाँ पे भी एक साइड दी हुई है, तो ये रेक्टेंगल तो हमारे नहीं बन रहे हैं, कोई और ही अलग-अलग शेप्स यहाँ बन रही है। आप इन्हें क्वाड्रिलेटरल बोल सकते हो, जिनकी मतलब, अ, चार साइड होती है क्वाड्रिलेटरल में। Okay, now how does the farthest distance between X and Y compare with the length of A C and B D. B D और ए सी की जो डिस्टेंस थी, लेंथ थी, उनके साथ कैसे कंपेयर करेंगे या उनसे कितनी आप बता सकते हैं दूर है। जैसे ये आपका ए सी था और ये आपका बी डी था, यहाँ पर बी है और ये डी है, तो ये हमारा दिया हुआ था। So how does the farthest distance between X and Y, अब इन दोनों के बीच को हम लेके चलें, ए और सी से फारदेस्ट डिस्टेंस कितना है और बी और डी से कितना है। Now construction rule यहाँ पर दिया है एक, breaking rectangles, construct a rectangle that can be divided into 3 equal parts. एक रेक्टेंगल को 3 इक्वल पार्ट्स में, वो भी स्क्वायर्स आइडेंटिकल होने चाहिए, डिवाइड करना है। तो इसको कैसे कर सकते हैं, it seems difficult, let us simplify the problem.
What about constructing a rectangle that can be divided into two identical square? तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक रेक्टेंगल बनाते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल इसमें हमें चेंज करने की जरूरत नहीं है, ये दोनों फोर फोर हैं, सॉरी टू टू सेंटीमीटर, और ये टोटल लेंथ फोर सेंटीमीटर, तो इसका हम हाफ कर देंगे, कितना हो जाएगा टू, ये भी टू, ये भी टू टू, तो ये वाला डिस्टेंस भी कितनी होगी टू। सो इजीली हमने इसको जो है टू टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, अलग अलग नाम भी दे दिया है। We, uh, what can we infer from this figure? तो इससे हमने क्या किया, इसमें हमने रेक्टेंगल को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, जिसमें हमने विड्थ से कोई भी छेड़खानी नहीं किया, उसको उसमें कोई भी चेंज नहीं किया, हमने सिर्फ लेंथ को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया है। अब ये आइडेंटिकल भी हो गए, आइडेंटिकल मीन्स बिल्कुल इक्वल साइज के हैं ये। ए बी जो है बी सी के इक्वल है, ए बी बी सी के इक्वल है, और आपका ई एफ जो है ई और डी के इक्वल है। Since A, B, E, F, B, C, D are squares, all the sides in each the squares are equal, सारे साइड्स इक्वल होते हैं, इसी तरह ये सारे हो गए equal. So all the shorter lines are equal, और जो छोटी लाइंस बनी है वो भी क्या होंगी, equal. A convention is followed to represent equal sides. It is done by putting a dash. ये line on the line refer to the rough figure. जैसे कि ये लाइन यहाँ पर इक्वल टू के लिए आपको ये लाइन दिख रही है ना, ये। सो, इसका मतलब ये दोनों लाइन का साइज देखो या फिर डायरेक्शन देखो कहाँ है, इस तरह की डायरेक्शन है, मतलब ये दोनों आपस में इक्वल हैं और इनकी सेम डायरेक्शन है, तो मतलब ये तीनों साइड्स आपस में इक्वल हैं, तो ये इक्वल के लिए शो की जाती है। Using this analysis, can you try constructing it? Remember, all that was asked for is a rectangle that can be divi-, divided into two equal identical squares and with no measurement imposed. कोई भी मेजरमेंट भी नहीं दिया है। इसी तरह से टू ड्रॉ द रेक्टेंगल, अब आपको रेक्टेंगल ड्रॉ करना है A C D F. One could assign by the length A F. For example, if the assign the length is 4 centimeter, A F की क्या दे दी आपको लेंथ 4 सेंटीमीटर। ए एफ 4 सेंटीमीटर है तो ए बी कितना होगा, वो भी आपका 4 सेंटीमीटर ही होगा। तो दोनों हमने 4 4 सेंटीमीटर यहाँ पर ले लिए। Now use it to mark the point B and C and complete the rectangle. अब यहीं से इतना डिस्टेंस लेके हमने यहाँ पे मार्क कर दिया, क्योंकि हमें दूसरा तो नहीं पता क्या है, तो इसलिए कंपास का यूज़ यहाँ किया जाता है। With this idea try constructing a rectangle that can be divided into 3 equal parts. इसी तरह से आपको एक और बनाना है जिसकी 3 इक्वल पार्ट्स होंगे। Now give the length of the sides of rectangle that can not be divided into. अब आपको बताना है ऐसी साइड्स के नाम बताओ, आ, या फिर लेंथ बतानी है आपको उनकी जिनको आप दो आइडेंटिकल स्क्वायर्स में डिवाइड नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो वो डिपेंड करेगा, फॉर एग्जांपल अगर मैंने स्क्वायर लिया आपका, साइड तो कोई भी हो सकती है, आइडेंटिकल, पहले तो आपको बताना है आइडेंटिकल में, जैसे फोर एंड टू, यानी कि लेंथ आपकी टू है, ब्रेथ आपकी फोर है, सॉरी लेंथ फोर है एंड ब्रेथ आपकी टू है, ये तो होगा आइडेंटिकल में। एंड थ्री आइडेंटिकल स्क्वायर्स में नहीं डिवाइड कर सकते उसको। तो अगर यहाँ पर मैं एट लूँ, एट तो हो जाएगा ना, एट, ठीक है, इसको करेंगे तो हम डेसिमल में आंसर आएगा। और यहाँ पर मैंने विड्थ ले ली तीन, अब एट को तो मैं डिवाइड कर दूंगी इजीली, ठीक है, हो गया मेरा, मैंने मान लिया। लेकिन जब मैं इसको थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करूँगी, सो थ्री टू ज़ार सिक्स, यानी कि ये जो साइड्स बनेंगी ये टू टू में डिवाइड होंगी कहीं ना कहीं, टू पॉइंट कुछ में, और जबकि ये आपका थ्री थ्री होगा। और स्क्वायर में क्या होता है, सारी साइड्स इक्वल होनी चाहिए, जो कि नहीं होंगी, तो इसलिए वो यहाँ पर उस तरह से डिवाइड नहीं हो पाएगा। आइडेंटिकल के लिए हो जाएगा फोर एंड टू, और थ्री आइडेंटिकल स्क्वायर्स उससे नहीं बनेंगे। सो, उसके लिए आप जैसे अभी मैंने एट एंड थ्री बोला तो वो ले सकते हो, या फिर आप दूसरी लेंथ भी ले सकते हो, ज़रूरी नहीं कि सेम ही होनी चाहिए, आप कोई भी लेंथ यहाँ पर लिख सकते हो जिसको आप इक्वली नहीं डिवाइड कर पाओगे थ्री पार्ट्स में। नाउ अब आता है आपका कंस्ट्रक्शन वाला पार्ट। सो फर्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है, you have to draw a square with a rectangle, construct a rectangle of side eight centimetre और फोर सेंटीमीटर। सो पहले एट सेंटीमीटर और फोर सेंटीमीटर का आपको एक रेक्टेंगल ड्रॉ करना है। How will you construct a square inside. अब इसके अंदर ही आपको एक क्या बनाना है, स्क्वायर बनाना है। अब देखो यहाँ पे कितना है, फोर सेंटीमीटर, तो यानी कि जो स्क्वायर की हम लेंथ लेंगे वो भी कितनी होनी चाहिए, फोर, because ये होता है हमेशा equal. Shown in the figure such that the center of the square is same as the center of the rectangle. और रेक्टेंगल का और स्क्वायर का सेंटर सेम होना चाहिए। पहले क्वेश्चन में हमें क्या ड्रॉ करना है, एक रेक्टेंगल के अंदर एक स्क्वायर ड्रॉ करना है। सो, और रेक्टेंगल की साइड हमने कितनी ली है, एट सेंटीमीटर। ओके, उसके बाद हम हमेशा ही क्या करते हैं, हम लेंगे यहाँ पर 90 डिग्री लगा देंगे दोनों साइड। ये हो गया 90 डिग्री का साइन। सेम इसी तरह से हमें यहाँ भी लगाना है, जस्ट वेट, दूसरी तरफ भी हम लगा देंगे 90 डिग्री यहाँ हो गया। ओके, उसके बाद हमें क्या करना था, उसके बाद हमें इनको मिला देना है, तो मैच कर देते हैं, और यहाँ से भी और इनको भी, ठीक है। लेकिन इनको मैच करने से हमें पहले ये देखना पड़ेगा क्या ये फोर सेंटीमीटर है या फिर नहीं, तो फोर सेंटीमीटर मेजर करना पड़ेगा हमें यहाँ से। ओके, हाँ, अब मेजर करते हैं यहाँ से, देखो यहाँ आपका होना चाहिए फोर सेंटीमीटर, यानी कि ये हो जाएगा आपका तो यहाँ पर फोर सेंटीमीटर हो जाएगा ये, ओके। अब ये फोर सेंटीमीटर हो गया है, तो यहाँ से यहाँ तक भी आपको एक लाइन लगानी पड़ेगी। ये हो गया आपका फोर फोर सेंटीमीटर। उसके बाद हमें क्या करना था, ये हो गया आपका ए ए बी सी डी जो भी आपको डालना वो डाल सकते हो। फिर हमें परपेंड वो डायगनल्स ड्रॉ करने थे, तो एक डायगनल आपका यहाँ से यहाँ गया, दूसरा डायगनल आपका यहाँ से यहाँ आएगा, ठीक है। उसके बाद में जो ये बीच में है ये आपका क्या बन गया, सेंटर बन गया। अब इस सेंटर से होते हुए हमें एक लाइन और ड्रॉ करनी थी, कर दी वो भी। अब क्या करना है, जो एक्स्ट्रा लाइन है वो आप इरेज कर सकते हो। तो वो ड्रॉ करने के बाद में अब हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें ये जो बिल्कुल आपका सेंटर आया था वहाँ से दो सेंटीमीटर की एक लाइन आपको ड्रॉ करनी है, ठीक है। तो यह दो सेंटीमीटर हो गया। सेम इसी तरह से दूसरी तरफ भी हमें दो सेंटीमीटर लेना है। हो गया दोनों तरफ दो दो सेंटीमीटर। सेम नीचे भी हमें ऐसे ही लेना है, जो आपकी लाइन है वहाँ से लेना है आपको, जो मिडल में अभी लाइन लगाई है वहाँ से दो सेंटीमीटर और यहाँ से इस तरफ भी दो सेंटीमीटर। अब यहाँ से मैं दो सेंटीमीटर क्यों ले रही हूँ, क्योंकि ये क्या है आपका, क्योंकि इन्होंने बोला था, अब ये हमारा कितना था, फोर सेंटीमीटर है, ये भी फोर सेंटीमीटर है और ये पूरा था एट सेंटीमीटर। लेकिन इन्होंने बोला कि जो रेक्टेंगल का आपका वो है, रेक्टेंगल का जो सेंटर है वो ही आपका स्क्वायर का सेंटर भी होना चाहिए। तो हम इस, इस लाइन को, ये सेंटर हो गया हमारा, ठीक है, ये सेंटर लाइन हो गई, तो इसको हमें सेंटर मानते हुए अब हमने दोनों तरफ फोर फोर सेंटीमीटर लिया। फोर फोर ही क्यों लिया, क्योंकि लेंथ ब्रेथ कितनी है फोर, तो लेंथ भी कितनी होनी चाहिए, फोर सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो अब यहाँ से यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ कर देंगे और सेम यहाँ से यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ कर देंगे और बाकी की लाइन आपकी क्या हो जाएगी, ये वाली हो जाएगी एक और एक ये वाली हो जाएगी, ठीक है। ये एक्स्ट्रा जो लाइंस हैं ये आप हटा देंगे, तो जो हमें साइज़ चाहिए था, जो हमें फिगर चाहिए थी वो हमें मिल जाएगी। ये भी फोर सेंटीमीटर, ये फोर सेंटीमीटर, ये फोर सेंटीमीटर एंड ये भी फोर सेंटीमीटर। मैंने यहाँ पर कोई भी मार्क्स नहीं लिखे हैं, मतलब पॉइंट्स नहीं लिखे हैं। पॉइंट जो है आप क्वेश्चन करेंगे तो वहाँ आपको मिल जाएंगे सारे के सारे पॉइंट्स। सो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक जो है रफ लाइन सेगमेंट लेंगे एट सेंटीमीटर का, सेम फोर सेंटीमीटर की हम उसकी लेंथ ले लेंगे दोनों साइड और ऊपर वाली दोनों लाइन को हम मिला देंगे। परपेंडिकुलर ड्रॉ करना पड़ेगा ना यहाँ दोनों पर, जैसे हम हर बार करते आए हैं, क्योंकि ये एंगल्स 90 डिग्री के होते हैं। Mark point A D on the perpendicular of D, A पर जो परपेंडिकुलर है उस पर डी पॉइंट डालना है एंड बी पे जो परपेंडिकुलर है उस पर हम सी पॉइंट डालेंगे और दोनों की लेंथ होगी फोर फोर सेंटीमीटर।
आफ्टर डेट हमें क्या करना है, एक डायगनल ड्रॉ करना है। डायगनल का मतलब क्या होता है, जो डी वाला है वो बी से मिलेगा, बिल्कुल बीच में से इस तरह से आपकी लाइन जाएगी, सेम इसी तरह से ए वाला सी से मिलेगा। और जहाँ पर ये दोनों मिलेंगे वो हो जाएगा इनका सेंटर, जिसे हमने नाम दे दिया O. Point O is the centre of the rectangle, will also serve as the centre of the square. अब ये ही किसका भी सेंटर बनेगा, स्क्वायर का भी सेंटर बनेगा। अब बाकी के सारे पार्ट हमें कट कर देने हैं। ये हमारा क्या बन गया, अब स्क्वायर का सेंटर बन गया, ओ सेंटर हमें मिल गया है। यहाँ से भी एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे जो कि ए बी को भी और डी सी को दोनों कट करेगी। नाउ अब देखो ये टोटल कितना था आपका, एट सेंटीमीटर की थी। अब हमें क्या चाहिए, फोर सेंटीमीटर चाहिए। और फोर सेंटीमीटर क्यों चाहिए, क्योंकि यहाँ की लेंथ देखो कितनी है, फोर सेंटीमीटर है। और स्क्वायर में क्या होता है, सारी साइड्स इक्वल होती है, तो इसकी भी हमें फोर सेंटीमीटर चाहिएगा। तो दो सेंटीमीटर हम यहाँ से लेंगे और दो यहाँ से, ताकि ये ओ आपका सेंटर में रहे। Then each side of the square need to be four centimetre. Mark two points P and Q on A B such that E P दो सेंटीमीटर होगा एंड ई क्यू भी क्या होगा, टू सेंटीमीटर होगा। सेम इसी तरह से एस पॉइंट मार्क करेंगे हम एफ से उधर तक और एफ आर भी मार्क करेंगे, जो भी होगा आपका टू सेंटीमीटर। देन इन दोनों पॉइंट्स को हम जोड़ देंगे और ये वाले पॉइंट को हम यहाँ से हटा देंगे। इरेज और द लाइन, ऑल सारी लाइन हटाने के बाद ये दोनों हमने यहाँ से इनको, अ, मिला देंगे पी और क्यू को। P Q R S is the required square O with the centre O. अब जो है ओ सेंटर के साथ हमें जो स्क्वायर चाहिए था वो हमारा मिल गया है और हमारा रेक्टेंगल भी बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका following squares, four centimetre, four centimetre, four centimetre. Make sure that the squares are aligned the way they are shown. इसी तरह से आने चाहिए और देन उसके बाद में आपको ये बनाना है, पहले थ्री सेंटीमीटर का, उसके बाद में फोर सेंटीमीटर का, देन सेवन सेंटीमीटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उसमें क्या था, आपको फिगर्स ड्रॉ करनी है, स्क्वायर के ऊपर स्क्वायर ड्रॉ करनी है या फिर आप ये लगाओ कि नीचे स्क्वायर्स ड्रॉ करनी है, ठीक है। तो उसमें हमने क्या किया था, सबसे पहले हम नीचे वाला एक, अ, स्क्वायर ड्रॉ करेंगे जिसकी लेंथ कितनी है आपकी, फोर सेंटीमीटर है, ओके। अब उसके ऊपर हमें फिर से परपेंडिकुलर डालना है, तो परपेंडिकुलर हमारा हमेशा इसी से डालेंगे हम ताकि बिल्कुल सही आए, कोई भी गलती ना हो। अब यहाँ भी डाल देते हैं परपेंडिकुलर, ओके। अब ये दोनों परपेंडिकुलर हो गए। अब यहाँ से हमें क्या करना है, सीधी लाइन ड्रॉ करनी है बिल्कुल नीचे तक। सेम यहाँ भी एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, ओके। अब क्या करना है, अब मैं लूँगी इसका यूज़ करते हैं, थोड़ा सा इजी हो जाएगा क्योंकि मुझे हर बार फोर फोर सेंटीमीटर ही करना है। यहाँ पर फोर सेंटीमीटर हो गया ये।
ओके, तो अब मुझे क्या करना है, यहाँ से ये जो पॉइंट है इसका, जो नीचे वाला पॉइंट है वहाँ से लेकर चलना है उसको, और यहाँ पर एक साइन बना देना है। बन गया। नाउ सेम दूसरी तरफ भी हमें इसी तरह से करना है, बिल्कुल सेंटर पे होना चाहिए आपका वो, और ये भी हमने बना दिया, ये ज़्यादा बड़ा हो गया। एंड then उसके बाद में यहाँ से यहाँ तक की एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है, हो गया। नाउ अब हमें क्या करना है, इस लाइन को और ऊपर तक लेके जाना है। ये वाली जो लाइन है इसको और ऊपर तक लेके गए। अब इस लाइन को भी हमें कहाँ तक लेना है, फोर सेंटीमीटर तक लेना है। तो अब हमारा यहाँ से जाएगा और यहाँ से हम एक लाइन लगा देंगे जो कि होगी आपकी फोर सेंटीमीटर। हो गया। अब यहाँ से हम इस लाइन को कर देंगे एक्सटेंड, और इसको एक्सटेंड कहाँ करेंगे, फोर सेंटीमीटर तक। तो इसको एक्सटेंड करना है आपको फोर सेंटीमीटर तक। तो ये हो गई आपकी एक्सटेंड फोर सेंटीमीटर तक। अब ये तो ऑलरेडी हमारा नाइन्टी डिग्री का एंगल था, अब यहाँ भी नाइन्टी डिग्री का बनाना है हमें, तो ये यहाँ पर बनेगा आपका नाइन्टी डिग्री। ठीक है, तो इसके लिए भी मैं इसका यूज़ करूँ क्योंकि इससे थोड़ा ईजिली हो रहा है और कुछ नहीं है। ठीक है, ये भी हो गया आपका नाइन्टी डिग्री का एंगल यहाँ हमारा बन गया। अब हमें इनको आपस में मिला देना है। ठीक है, नाइन्टी डिग्री पे गया और ये भी आपस में मिल जाएंगे। तो दो तो हमारे बन गए, ये फोर सेंटीमीटर, ये फोर सेंटीमीटर, ये फोर सेंटीमीटर, ये भी फोर सेंटीमीटर, ये भी फोर सेंटीमीटर, ये भी फोर सेंटीमीटर और ये भी फोर सेंटीमीटर हो जाएगा और ये भी फोर सेंटीमीटर। सेम इसी तरह से अब यहाँ पर हमें करना पड़ेगा। यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको लेकर जाएंगे फोर सेंटीमीटर तक आगे ले गए। अब फोर सेंटीमीटर तक आगे लेके जाने के बाद इसमें हमें नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाना पड़ेगा। ओके, तो इतना बड़ा यहाँ पर ऊपर स्पेस नहीं है तो इसलिए आप यहाँ तक इसको देख सकते हैं। आगे भी सेम जैसे हमने ये प्रोसेस यहाँ फॉलो किया है वैसे ही वहाँ पर करना है। ओके, नाउ नेक्स्ट पार्ट में हमें क्या करना है, नेक्स्ट में हमें अलग-अलग लेने हैं। सबसे नीचे बनाना है सेवन सेंटीमीटर का, तो पहले हम वही बना देते हैं। यहाँ पर सबसे नीचे है आपका सेवन सेंटीमीटर, तो ये हो गया सेवन। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद हम बनाएंगे नाइन्टी डिग्री का एंगल, जो कि हमारा प्रोटेक्टर से बहुत ईजिली बन जाता है। इस तरह से निशान लगाया, सेम यहाँ पे भी निशान लगाएंगे। एक मिनट, तो यहाँ आ गया और यहाँ भी आपका निशान लगा दिया। अब यहाँ से आपको सीधी लाइन ड्रॉ करनी है इसकी, क्योंकि ये भी आपको कितना लेना है, सेवन सेंटीमीटर लेना है, क्योंकि स्क्वायर में क्या होती है, सारी साइड्स सेवन सेंटीमीटर होती है। अब हमने ये लिया, हम अपना कंपास लेकर आएंगे और चेक करेंगे कि क्या ये सेवन सेंटीमीटर है या फिर नहीं है। तो ये तो फोर था ना हमारा, अब इसको सेवन तक लेके जाते हैं, यानी कि सेवन सेंटीमीटर के लिए चाहिए मुझे इतना, सेवन तक है ना। देखो ये यहाँ पर है इस पॉइंट पर और यहाँ से यहाँ तक है। अब यहाँ से मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको यहाँ रखेंगे, बिल्कुल लास्ट में पॉइंट पे आपको रखना होता है, एंड then line draw कर देंगे। सेम यहाँ भी बिल्कुल लास्ट पॉइंट जो होता है, कॉर्नर पॉइंट होता है, वहाँ पर रखते हैं और लाइन ड्रॉ कर देते हैं। तो ये भी हमारा हो गया। ओके, अब इन दोनों पॉइंट्स को हम मिला देंगे, तो ये हो गया हमारा सेवन सेंटीमीटर, एक एंगल बन गया। अब नेक्स्ट हमें क्या करना था, फाइव सेंटीमीटर का बनाना है। तो फाइव सेंटीमीटर के लिए हम क्या करेंगे, दोनों चीज़ें फाइव फाइव सेंटीमीटर होनी चाहिए ना, तो पहले इसको ही फाइव सेंटीमीटर का मैं ओपन कर लेती हूँ। तो ये हो गया फाइव सेंटीमीटर का। ओके, अब क्या करना था हमें, इस लाइन को आगे एक्सटेंड करना है। कितना एक्सटेंड करेंगे, नेक्स्ट जो हमारा ऊपर की तरफ जो बनने वाला है, ऊपर की तरफ जो हमारा नेक्स्ट स्क्वायर बनने वाला है वो कितने का, फाइव सेंटीमीटर का। तो इसलिए इसको एक्सटेंड कहाँ तक करेंगे, फाइव सेंटीमीटर तक एक्सटेंड करेंगे। Then इसके बाद हमें क्या करना है, इस पे नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाना है। तो नाइन्टी डिग्री का एंगल बनेगा आपका यहाँ पे, बिल्कुल सीधा स्ट्रेट। तो नाइन्टी डिग्री का ये हो गया आपका एंगल। सेम इस लाइन को भी हम आगे बढ़ा देंगे। Then उसके बाद हमें क्या करना है, इस पॉइंट को इसको यहाँ लेकर जाएंगे एंड फाइव डिग्री का, फाइव सेंटीमीटर का वहाँ और यहाँ पर निशान लगा देंगे। उसके बाद में इन दोनों लाइंस को आपस में मिला देंगे। ये दोनों पॉइंट जो आए हैं इनको मिला देंगे, तो ये आपका सारा कितना बनेगा यहाँ पर फाइव फाइव सेंटीमीटर के सारे बन जाएंगे। तो इस तरह से आप इनको जो है ईजिली कर सकते हो। यहाँ ऊपर जगह नहीं, इसलिए मैं सिर्फ इतना ही कर रही हूँ, आगे का पार्ट नहीं कर रही हूँ। तो ये कैसे करेंगे, first of all draw a line segment A B four centimetre. A point A, draw a perpendicular line mark and land on the point D. यहाँ से हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जो डी पॉइंट पर गया, तो ए डी आपका फोर सेंटीमीटर हो गया, because ये भी फोर सेंटीमीटर था। सेम बी से हम दूसरा परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे line and mark two point C, ठीक है, और एक उसको और भी आगे तक लेके जाएंगे जहां पर हम बना देंगे ई। अब ये दोनों हमारे क्या हो गए, फोर फोर सेंटीमीटर, इन दोनों को भी हमें ज्वाइन कर देना, join point D and C, तो ये भी आपका फोर सेंटीमीटर हो गया। नाउ अब क्या करना है हमें यहाँ पर, यहाँ तक का पॉइंट हो गया था, extend the line D C. अब जो हमारी ये वाली लाइन थी ना डी सी, है ना। इसको और आगे बढ़ा देना है, कितना सेंटीमीटर, फोर सेंटीमीटर हम इसको बढ़ा देंगे। देन एक परपेंडिकुलर हम उसमें फिर से ड्रॉ करेंगे, ये तो ऑलरेडी परपेंडिकुलर था, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करके फोर सेंटीमीटर पे उस पर भी मार्क लगा देंगे at point F and mark the two point G and H. इसी तरह से इसके ऊपर भी दो पॉइंट डालेंगे जैसे इसके ऊपर दो पॉइंट डाले थे, ठीक है। F G and G H दोनों ही फोर फोर सेंटीमीटर के होंगे। देन ई और जी को भी हम मैच कर देंगे। सेम इसी तरह से अब यहाँ पर पहुँच गए हैं हम, लास्ट वाले में भी इसी तरह से करेंगे, एक्सटेंड लाइन करेंगे। अब ये पहले हमने डीसी वाली लाइन एक्सटेंड की थी, अब हम जो है क्या करेंगे, ये वाली जो लाइन ऊपर वाली जो लाइन है उसको और भी एक्सटेंड कर देंगे, ठीक है। और उसको कहाँ तक लेके जा रहे हैं, आई पॉइंट तक। तो जी आई फोर सेंटीमीटर हो गया। उसके बाद एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करनी है at the point I, I के ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है और एक फोर सेंटीमीटर का आपको आप पॉइंट लगा सकते हो या मार्क कर सकते हो जैसे भी आपको सही लगे। देन आई और जी, जी को जो है आपस में मैच कर देना और यहाँ से जो हमारा परपेंडिकुलर बना था उनको ही मैच कर देना है। और जो भी एक्स्ट्रा लाइन आई सबको, अ, जो है इरेज कर देना। The resulting figure is the required figure. जो रिजल्ट में हमें फिगर मिलेगी वही हमें यहाँ पर चाहिए थी। अब नेक्स्ट वाले में क्या दिया है, अब हम एक लाइन लेंगे सेवन सेंटीमीटर की, क्योंकि पहले सबसे नीचे सेवन है, फिर फाइव है, फिर उसके ऊपर थ्री था, ऐसे ही था ना। सो सबसे पहले हमने लाइन ली सेवन सेंटीमीटर की and mark a point D on it, और उस पर एक ए पॉइंट बना दिया, अ, डी, ठीक है। यहाँ से जैसे आपने परपेंडिकुलर लिया डी और बी से जो परपेंडिकुलर लोगे उस पर आपने डाला सी, सारे सेवन सेवन सेंटीमीटर के हो गए। और इस लाइन को हम और भी ऊपर तक लेके जाएँगे। At point B draw another perpendicular and mark two points, उस पर आपको दो पॉइंट डालने हैं, एक सी और दूसरा E, such that B C जो है आपका, जो बी सी होगा वो सेवन सेंटीमीटर होगा, जो सी ई है वो फाइव सेंटीमीटर होगा, ठीक है। इसी तरह से आपको आगे करना है। अब क्या हो गया, सेम सी पे परपेंडिकुलर बना हुआ था, सी लाइन को हम आगे की तरफ एक्सटेंड करेंगे, extend line D C, D C को आगे की तरफ आपने, अ, जो है एक्सटेंड किया, एफ पॉइंट तक आपने उसको एक्सटेंड किया है, उसके ऊपर आप उस पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे at the point F and mark two point, दो पॉइंट फिर से डालेंगे जी एंड एच। जो आपका जी पॉइंट है वो फाइव सेंटीमीटर पर होगा और जो एच पॉइंट होगा वो जी से एच तक थ्री सेंटीमीटर पर होगा, ठीक है। देन उन दोनों पॉइंट्स को ऐड कर देना है। इसी तरह से आप आगे चलेंगे, फिर यहाँ पर फिर से हम क्या करेंगे, एक्सटेंड करेंगे किसको, ई जी वाली लाइन को, ठीक है, सच डैट जी आई जो है आपका थ्री सेंटीमीटर होगा। अब ये लाइन सिर्फ थ्री सेंटीमीटर तक आपको, अ, अ, एक्सटेंड करनी है। देन एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है आई पर, और ये परपेंडिकुलर कहाँ होगा, जे तक जाएगा, जो कि होगा थ्री सेंटीमीटर। एंड देन इन सबको मैच कर देना, जो भी एक्स्ट्रा लाइन्स है उनको आपको इरेज कर देना और आपको जो फिगर चाहिए वो मिल जाएगी।
नेक्स्ट है third question, construct this, choose measurement of your choice. आप कोई भी चॉइस का मेजरमेंट ले सकते हो, छोटा बड़ा जैसे आपको सही लगे, ठीक है, कोई भी आप मेजरमेंट ले सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्ड वाला, उसमें आपको क्या करना है, एक स्क्वायर बनाना है। तो बहुत ईजी है वो, तो कैसे बनाते हैं हम, अभी तक तो बहुत सारे स्क्वायर बना लिए हमने। ये बनाएंगे हम, सॉरी ये लेंगे हम एट सेंटीमीटर, एट से थोड़ा बड़ा हो गया, देखो ज़ीरो से आगे गया ना, तो ये एट सेंटीमीटर नहीं होगा। एट सेंटीमीटर के लिए क्या चाहिए, बिल्कुल ज़ीरो से आपका शुरू होना चाहिए और एट तक जाएगा, ठीक है, ये हो गया। नाउ अब हमें लेना होता है अपना स्क्वायर, सॉरी प्रोटेक्टर, और उस पर हम ड्रॉ करते हैं परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर ड्रॉ करने के बाद हमें लाइन ड्रॉ करनी होती है बिल्कुल सीधी सीधी, ऐसे हो गया। सीधी सीधी लाइन ड्रॉ करने के बाद हमें इन पे लाइन बनाना होता है, इन पे डॉट लगाना होता है, जो कि कितना होगा, जितना हमने लेंथ लिया उतना ही। तो ये कितना है, एट है, तो ये भी हमें कितना लेना पड़ेगा, एट। तो एट कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से यहाँ तक आपका हो जाएगा एट। ओके, हो गया। नाउ अब इसको लगाओ यहाँ पर कोने पर बिल्कुल, और इसको लेके जाओ ऊपर और यहाँ लगा दो मार्क। हो गया। सेम ये प्रोसेस हमें करना है यहाँ पर। मार्क लगाया, ये भी हो गया, बड़ा हो गया थोड़ा सा। अब इन दोनों लाइंस को आपस में कर दोगे ज्वाइन। तो अभी तक ये प्रोसेस तो हो गया। अब आगे हमें क्या करना है, आगे हमें इसको टू टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। तो अब इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करने के लिए पहले तो इसको कर देते हैं छोटा। अब ये देखो सारा कितना था, एट एट सेंटीमीटर था, एट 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 एट। तो एट को अगर फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है तो एट फोर सा कितना होता है, टू। तो यानी कि हमें हर एक साइड को कितना करना है, टू टू पार्ट्स में डिवाइड करना है। तो मैं लगा देती हूँ अब यहाँ पर निशान हर टू टू पॉइंट्स पे, वन। अब इस पॉइंट पे फिर से मेरे को निशान लगाना है, तो ये निशान था मेरा यहाँ पर, ठीक है। सेम इसी तरह से हमें ऊपर की तरफ भी लगाना है, तो यहीं से लेते हुए हम ऊपर की तरफ भी लगा देते हैं। ओके, नेक्स्ट हो गया। अब हमें क्या करना है, इनको मिलाते हुए लाइंस ड्रॉ कर लेनी है इस तरह से सारी लाइंस। आपको दूसरी तरफ भी लगाना है, यहाँ पर बिल्कुल सीधी सीधी लाइन ड्रॉ होंगी, इसलिए मैंने दूसरी तरफ नहीं लगाया है, मैंने एक ही तरफ निशान लगाया। आप दोनों तरफ लगाओगे और दोनों लाइंस को ज्वाइन कर दोगे फिर, ठीक है। जो जो आपके निशान लगेंगे उन दोनों लाइंस को आप कर दोगे ज्वाइन। हो गया इतना पार्ट, बिल्कुल ईजी है अभी तक। उसके बाद क्या करना है, ये वाला जो पार्ट होगा ना आपका, ये वाला जो पार्ट है इसको आप इरेज कर दोगे। जब आप इसको इरेज कर दोगे तो बाकी पार्ट जो आपके बचे हैं वहाँ पे आप डायगनल्स ड्रॉ करोगे। डायगनल्स क्या होते हैं, ऐसे बीच में से लाइन जाती है जो, इस तरह से जो आपकी लाइन जाएँगी वो वो होते हैं आपके डायगनल्स। आप हर एक का अलग अलग भी कर सकते हो, ठीक है। आप स्केल लोगे, स्केल से ऐसे बीच में से जाते हुए आपको लाइन ड्रॉ करनी है। क्लियर है? ओके, यहीं तक होगा और यहाँ पर यहाँ तक, क्योंकि ये वाले को तो हमको पूरा कलर कर देना है, तो ये वाला तो होगा नहीं। अब हमें क्या करना है, ये जो बाकी ऊपर वाले जितने भी आपके ये बने हैं, अब ये जितने भी आपके पॉइंट्स बन गए, इन सबको हमको इस तरह से पैटर्न में कलर कर देना है। जैसे आपको सही लगे वैसे आप इनको कर दोगे कलर। तो अब इनको कलर करने के बाद जो आपको रिक्वायर्ड फिगर चाहिए थी वो आपको वहाँ पर मिल जाएगी। सो, इस तरह से आप इसको करेंगे तो जो आपको चीज़ चाहिए थी वो आपको मिल जाएगी, या जो फिगर आपको चाहिए थी वो आपको मिल जाएगी। क्लियर है? लाइन लेंगे एट सेंटीमीटर, ओके, जो ऑलरेडी हमने कर लिया है वहाँ पे कि किस तरह से इसको ड्रॉ करना है। एट सेंटीमीटर का एक स्क्वायर बना देंगे, तो यानी कि सारी चीज़ें एट एट सेंटीमीटर होनी चाहिए। At point A and B perpendicular draw करेंगे हम। एक स्क्वायर बनाना है तो हमेशा की तरह परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। सी पॉइंट तक उसको मार्क करेंगे जो कि एट सेंटीमीटर होगा। सेम यहाँ भी मार्क करेंगे, एट सेंटीमीटर होगा। एंड then D C को ज्वाइन कर देंगे, ए डी को ज्वाइन करेंगे एंड बी सी को। ये यहाँ तक बिल्कुल ईजी है। Then draw lines parallel to the side A B, A B के पैरेलल हम लाइंस ड्रॉ करेंगे, ठीक है। और कितनी, इंटरवल ऑफ टू, टू के इंटरवल में, ताकि वो इक्वली डिवाइड हो जाए। अब पता चला एट सेंटीमीटर क्यों लिया, क्योंकि एट को हम फोर इक्वल पार्ट्स में इजीली डिवाइड कर सकते हैं। सेम यहाँ से भी डिवाइड कर देंगे हम इक्वल पार्ट्स में, हो गया। So the square into sixteen smaller squares. Now अब क्या करना है, starting from corner A, A वाले कॉर्नर से हमें क्या करना है, उनको रिमूव करना शुरू कर देना है इनर पार्ट को। तो ए तो हमारा ऐसा बन जाएगा। Inner side of four squares to form a large square, तो ये तो आपका एक लार्ज स्क्वायर बन जाएगा यहाँ पर। Side of four centimetre with one corner located at A, ठीक है, ए पर एक ही कॉर्नर रहेगा। ड्रॉ पैरेलल डायगनल्स, अब यहाँ पर आपको बाकी के जो स्क्वायर्स बनेंगे यहाँ पर इस तरह के डायगनल्स बना देने हैं। डायगनल्स पता है ना क्या होते हैं, बीच में से जो लाइन जाएगी वो, जैसे ये यहाँ से लेकर इसको मैच करेगी और यहाँ तक जाएगी। तो पैरेलल डायगनल आपको बनाने हैं जितने ट्वेल्व आपके स्मॉलर स्क्वायर्स बनेंगे उन सब में। वो डायगनल बनाने के बाद आपको क्या करना है, उसमें जो ऊपर वाला पार्ट है उन सबको आपको कर देना है हॉरिजॉन्टल लाइंस में, पोर्शन में जो है अब वो डायगनल, तो उनको आप में इस तरह से ड्रॉ कर देना है, तो जो आपको रिक्वायर्ड फिगर चाहिए वो मिल जाएगी। फिफ्थ क्वेश्चन है, आपको एक स्क्वायर बनाना है एक होल के साथ, तो मतलब एक सर्कल बनाना है एक तरह से है। आपको फिर से एक स्क्वायर ड्रॉ करना है, स्क्वायर के लिए फिर से हम वही लेंगे और अब हमारे स्क्वायर की साइड होगी सिक्स सेंटीमीटर।
तो सिक्स सेंटीमीटर ज़ीरो से सिक्स तक। उसके बाद क्या करेंगे? परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे। बहुत ईजी है ना ये तो। परपेंडिकुलर ड्रॉ किया। परपेंडिकुलर का मतलब क्या होता है? 90 डिग्री का एंगल। 90 डिग्री के एंगल को हम बोलते हैं परपेंडिकुलर। सो परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, देन कंपास लेकर आएँगे। कंपास से कितने डिग्री का लगाएँगे? हमने ये लेंथ कितनी ली है? सिक्स सेंटीमीटर। तो हमें अब निशान भी लगाना पड़ेगा, वो भी कितना लगाना है? सिक्स सेंटीमीटर का। ठीक है, अब यहाँ से हम लगा देंगे निशान। यहीं पर रहना है अभी आपको। सो यहाँ से अब हमें लगाना है निशान, और निशान कहाँ लगाना है? ठीक है, अब यहाँ से यहाँ निशान लग गया। सेम इसी तरह से हमें यहाँ भी लगाना है। ओके, दोनों जगह आपके निशान लग गए हैं। अब आपको क्या करना है, आपको लेनी है अपनी लाइन। पहले तो आपको 90 डिग्री वाला एंगल सीधा लेके जाना है, सेम यहाँ भी लेके जाना है, और मैं इसको यहीं तक लेके जा रही हूँ। इसका एक रीज़न है क्योंकि मेरी लाइन यहीं तक है। ठीक है, तो इस तरह से हम इसको बना सकते हैं। ये हमारा बन गया। उसके बाद हमें क्या करना था, उसके बीच में बनाना है एक सर्कल। तो सर्कल बनाने के लिए पहले मुझे पता होना चाहिए सेंटर। तो सेंटर कैसे पता चलेगा? डायगोनल से। तो ये हो गए डायगोनल। अब जहाँ पर ये दोनों मिले हैं वो है आपका सेंटर, जिसे हम नाम देंगे ओ। अब सर्कल बनेगा किससे? कंपास से। तो कंपास भी तो चाहिए हमें, कंपास को हम लेकर आते हैं। अब हमें कितना चाहिए कंपास में जो हमने बनाया है वो है थ्री सेंटीमीटर का। तो अब हमें इसको खोलना है थ्री सेंटीमीटर। तो पहले इसको रखते हैं थ्री पर। आप दोनों तरफ से कर सकते हो, इसको थ्री पर रखकर पेंसिल को भी खोल सकते हैं या दूसरी तरफ से भी कर सकते हैं। हो गया। अब हम इसको लेके जाएँगे जहाँ इसका पॉइंट है, जहाँ सेंटर है। ठीक है, और यहाँ से हम ड्रॉ कर देंगे सर्कल। बन गया आपका सर्कल। आप चाहें तो छोटा सर्कल भी यहाँ पर बना सकते हो, दूसरी लेंथ का भी। ज़रूरी नहीं कि आपको यही सर्कल बनाना है, आप जैसा चाहें वैसा सर्कल बना सकते हो। तो ये वाला क्वेश्चन भी आपका हो गया है। सो, सबसे पहले हम क्या लेंगे, एक स्क्वायर बनाएँगे। तो स्क्वायर के लिए मैंने ली साइड है six centimetre at a point A and B. Already हमने ये पूरा पार्ट कर लिया है ड्राइंग वाले पार्ट में, ये सिर्फ आपका कि आप उसको लिख कैसे सकते हैं। Draw perpendicular line, perpendicular line draw करेंगे जैसे हमेशा करते, जब भी हम रेक्टेंगल एंड स्क्वायर्स ड्रॉ कर रहे हैं तो हम परपेंडिकुलर लाइंस ड्रॉ कर रहे हैं। देन जितना लेंथ उनका होता है उतने लेंथ पे हम जो है मार्क लगा देते हैं और उसको आपस में मैच कर देते हैं। ठीक है, सारी लाइंस को, तो हमारा क्या बन जाता है, एक स्क्वायर या रेक्टेंगल जो बनाना है वो हमारा बन जाता है। उसके बाद हमें क्या करना है, डायगनल्स बनाने। अब डायगनल क्यों बना रहे हैं, क्योंकि हमारा, हमें चाहिए सेंटर। सर्कल तो वही है ना जहाँ सेंटर है।
So draw A C and B D, जो दो दो डायगोनल है वो आप ड्रॉ करेंगे by joining the point A to C, A से सी तक, एंड सी एंड बी, ठीक है, ओ सॉरी, और बी टू डी, बी और डी का ओ जो है आपका सेंटर आ जाएगा इन डायगोनल्स का। इसी सेंटर को लेकर आप थ्री सेंटीमीटर रेडियस या टू सेंटीमीटर रेडियस या जितनी रेडियस का आपको एक सर्कल बनाना है वो आप यहाँ पर बना सकते हो। और उसके बाद में जो भी एक्स्ट्रा लाइन्स है वो सब आपको इरेज कर देनी है और ये आपको आंसर में मिल जाएगा जो आपको चाहिए था। उसके बाद है स्क्वायर विद मोर होल्स। अब ये तो एक ही स्क्वायर था, अब ज़्यादा स्क्वायर के साथ बनाना है तो सब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया हुआ है। अब आपको फिर से जो है एक स्क्वायर बनाना है, ठीक है। फिर से हमें क्या करना है, एक स्क्वायर बनाना है। तो स्क्वायर के लिए तो हमें यही चाहिए। अब मैं डायरेक्ट सीधी लाइन लगा दूं तो अब हम स्क्वायर लेंगे एट सेंटीमीटर का। एट सेंटीमीटर का लिया है तो जो आपकी कंपास है वो भी एट सेंटीमीटर के लिए ही होनी चाहिए। तो अब इसको भी खोल लेते हैं एट सेंटीमीटर के लिए। अब आप बोलोगे परपेंडिकुलर तो लिया ही नहीं, लेंगे लेंगे लेंगे, मुझे पता है लेना है वो भी। तो पहले मैं निशान लगा रही हूँ ताकि मेरा काम थोड़ा सा ईजी हो जाए, क्योंकि अब मुझे पता है कि मुझे जो परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है उसकी लाइन कहाँ तक जाएगी, सिर्फ यहीं तक जाएगी, ठीक है। तो अब ये हो गया नाइन्टी डिग्री क्लियर, सो सब काम हो गया। अब मुझे जो लाइन लेके जानी है वो यहाँ से सिर्फ यहीं तक लेके जाऊंगी, मैं ज़्यादा दूर नहीं लेकर जाऊंगी फिर से, क्योंकि सीधी लाइन नहीं थी। देखो इतनी सीधी लाइन भी नहीं बन रही है, आप स्केल से सीधी बनाना हो गया। उसके बाद इन दोनों लाइंस को हम यहाँ पर मिला देंगे, ये भी हो गया। उसके बाद में आपको क्या करना है, इसको कर देना है हाफ। तो इसका हाफ कितना होगा, फोर। तो हम इसका हाफ कर देते हैं अभी, तो ये कर दिया हाफ, इसको लेके जाएंगे यहाँ पर और अब इसको कितना खोलेंगे, फोर सेंटीमीटर तक, ये हो गया। अब एक लाइन बनाएंगे हम यहाँ पर ऊपर, इसकी सेंटर तो आपको वही रहेगा, ठीक है। यहाँ पर ड्रॉ कर दिया सेम इसी तरह से, अरे यहाँ भी तो हम कर ही सकते थे, इतना ऊपर लेके गई मैं। अब इसी पॉइंट से यहाँ नीचे तक, ठीक है। आप चाहो तो यहाँ भी कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, इधर से भी कर दिया, ठीक है। अब हमें इनको कर देना है मैच, तो मैच तो मैं इसी लाइन से करूँगी because सीधी लाइन बन रही है इससे। सो ये हो गया मैच, यहाँ से भी हो गया मैच। चार हमारे स्क्वायर्स बन गए जो हमारे बनने थे। उसके बाद में हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए इसका सेंटर। तो सेंटर लिया, सेंटर क्या हो जाएगा अब, सेंटर के लिए हमें क्या करना होता है, डायगोनल, बिल्कुल दोनों कॉर्नर से इस तरह से आपको लेकर आना है।
ओके, ये हो गए। अब सेंटर कहाँ है आपके? इसका सेंटर है ये, इसका है ये, इसका है ये और इसका है ये। अब मुझे इसमें करनी है सर्कल ड्रॉ, तो ये सेंटर के पास हम जाएंगे, थोड़ा सा और छोटा कर देते हैं क्योंकि मुझे लग रहा है ये बड़ा। ठीक है, अब यहाँ से ड्रॉ कर देंगे सर्कल, हो गया। सेम इसी तरह से इसमें ले जाके हम सर्कल ड्रॉ कर देंगे। सेम इसी तरह से नीचे वाले पे, चारों पर आपको इसी तरह से सर्कल ड्रॉ करने हैं। हो गया। लास्ट वाले पे भी ड्रॉ कर देते हैं, एक सर्कल और बचा है हमारा ड्रॉ करना, तो लास्ट वाले पे भी हम जाके इसी तरह से सर्कल ड्रॉ कर देंगे। डन। तो इस तरह से आप इसको कर सकते हो। बाद में जो भी आ-, आपके एक्स्ट्रा पॉइंट ये वाले बच रहे हैं इन सबको आप कर दोगे इरेज। सबसे पहले तो एक बड़ा स्क्वायर बनाएंगे। अब देखो कितने पार्ट्स में डिवाइड है, एक बड़े स्क्वायर को फोर छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। तो जैसे हमने ऊपर ड्रॉ किया था उसी तरह से एट सेंटीमीटर का ये स्क्वायर हमने ड्रॉ किया। Draw a line A B eight centimetre at point A B and, uh, A और बी पर आपको क्या करना है, परपेंडिकुलर ड्रॉ करने हैं। देन ए से हम मार्क करेंगे डी और बी से हम मार्क करेंगे सी नाइन्टी डिग्री पर, जो कि आपके एट एट सेंटीमीटर के हैं। ओके, उसके बाद में आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये मार्क करने के बाद आप यहाँ से फोर फोर सेंटीमीटर पर एक मार्क और लगा देंगे, जो कि होगा बिल्कुल बीच में, और उन लाइंस को आप क्या कर देंगे, मैच कर देंगे। तो ये हो जाएगा आपका centre. Mark point E F G H on the line A B B C C D and D A respectively. ठीक है, रिस्पेक्टिवली का मतलब ई पॉइंट आपका कहाँ है, ए बी पर है, एफ कहाँ है, बी सी पर है, जी कहाँ है, सी डी पर है। यानी कि जो नंबर जिस सीरीज में दिया हुआ है उसको उसी के अकॉर्डिंग आपको लिखना है। अब ये सारी साइड्स हो गई आपकी इक्वल। अब हमें क्या करना है, हमें इनके अंदर एक एक सर्कल ड्रॉ करना है। तो सर्कल ड्रॉ करने के लिए हमें क्या चाहिए, पहले तो इनका इंटरसेक्शन चाहिए कि कहाँ वो दोनों इनके डायगोनल जाके मिल रहे हैं, तो इनके डायगोनल हम बना देंगे कहाँ कहाँ है। जैसे कि पहले है आपका ये वाला पार्ट, ठीक है, एक एक स्क्वायर लेके चलो, ये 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 कहाँ मिले हैं दोनों पॉइंट, यहाँ पर, तो एक सर्कल यहाँ बनेगा, इसका सर्कल यहाँ बनेगा, इसका यहाँ बनेगा और इसका यहाँ बनेगा। आप कोई भी लेंथ का सर्कल बना सकते हो, जरूरी नहीं कि बड़ा बनाना है या छोटा। जैसे यहाँ पर दे दिया है, draw circle with the radius of 1.5 centimetre at the point where the diagonals of the smaller squares intersect. Erase the diagonal used to locate the centers of the smaller circle and extra lines as well. The resultant square is the required square. तो जो हमारा रिजल्टेंट बनेगा वही हमारा जो रिक्वायर्ड स्क्वायर था वो है। नेक्स्ट है आपका सिक्स, जो लास्ट भी है आज के लिए, स्क्वायर विद कर्व्स। अब स्क्वायर बनाने हैं आपको कर्व के साथ। सो यहाँ पर ऑलरेडी दे दिया कि एट सेंटीमीटर का आपका स्क्वायर है। अब एक हिंट भी दी है, think where the tip of the compass can be placed to get all the four arc. आपको ये देखना है कि कहाँ पर आप अपनी जो है कंपास रखेंगे कि आपको ये चारों के चारों आर्क मिल जाए। यहाँ पर स्क्वायर तो आपको ड्रॉ करना ही है, स्क्वायर ड्रॉ करना है तो वही एट सेंटीमीटर का स्क्वायर है, तो वही हम ज़ीरो से एट लेंगे। देन हम कंपास से क्या करेंगे, मेजर कर देंगे एट का। ये अभी एट हुआ नहीं है, ओके। तो अब इसको ले जाओ ऊपर और निशान लगा दो, और यहाँ से भी ले जाओ ऊपर और निशान लगा दो। देन इसको साइड में कर दो। उसके बाद में 90 डिग्री का एंगल बनाओ, जिसे हम बोलते हैं परपेंडिकुलर, जो बनेगा दोनों तरफ। क्लियर है, ये वाला काम हो गया हमारा। दोनों को हटा देते हैं। अब सीधी सीधी लाइन ड्रॉ कर देते हैं जो इनके बीच में से होते हुए ऐसे जाएगी। तो ये तो हो गया हमारा स्क्वायर। अब जैसे हमने पहले किया था वैसे ही करेंगे, इसको फिर से हाफ कर देंगे इसका, एंड हाफ करके देखते हैं कि क्या ये उतना बन गया है। फोर नहीं हुआ ना, फोर करना है हमें इसको, तो ये हो गया आपका फोर। ओके, नाउ अब जैसे हमने पहले वाले क्वेश्चन में किया बिल्कुल वैसा ही अभी यहाँ पर फिर से करना है आपको। तो इसको ले जाओ ऊपर, यहाँ पर एक मार्क लग जाएगा, इसको हटाओ यहाँ से और एक मार्क आप लगा दोगे नीचे वाली लाइन में, नीचे इधर। ओके, ये हो गया। अब एक लाइन ड्रॉ कर दो ऐसे सीधे और एक लाइन ड्रॉ करोगे ऐसे। क्लियर हो गया यहाँ तक। उसके बाद में आपको क्या करना है, इन्होंने बोला इस लाइन को ऊपर की तरफ बढ़ा दो और इस लाइन को भी नीचे बढ़ा दो। ओके, सेम इसी तरह से इस लाइन को उधर आगे बढ़ाना है और इसको इधर आगे बढ़ाना है। और ये सारी कितनी बढ़ाई है, फोर फोर सेंटीमीटर बढ़ाई है, जो कि मैंने आपको बताया नहीं है। तो ये सब आपकी बढ़ेंगी फोर फोर सेंटीमीटर, यानी कि इतनी। ये मैंने फोर सेंटीमीटर ही ओपन किया था ना, ऊपर वाला तो दिख भी नहीं रहा है, फोर सेंटीमीटर हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये वाला देख लेते हैं, इसका भी फोर सेंटीमीटर होगा यहाँ पर, बहुत दूर जाके बन रहा है, और इसका भी, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा स्पेस नहीं है तो आप खुद से देख लीजिएगा। अब इन दोनों लाइंस को आप क्या करोगे, ऐसे मिला दोगे, ठीक है। अब इनको मिलाने के बाद में ये जो है ये आपका बनेगा रेडियस, ठीक है। ये वाली जो आप लाइन लेंगे यहाँ पर, ये आपकी बनेगी रेडियस। तो इत, इसके जितना आपको इसको ओपन कर लेना है। क्लियर है। अब ये जो पॉइंट्स हैं आपके, ये बना है ना एक, एक पॉइंट आपका, इस पॉइंट से आपको क्या करना है, अब एक आर्क ड्रॉ कर देनी है अंदर की तरफ। बन गई बिल्कुल सही आर्क। सेम इसी तरह से अब आपको वहाँ भी यही काम करना है, बिल्कुल लास्ट में जाके बन रहा है उसका, तो मुझे पता नहीं है सही से ड्रॉ होगी या नहीं, आप अपना मतलब बुक में इजीली उसको कर पाएंगे।
ठीक है, इस तरह से आप ड्रॉ कर देंगे इसको, तो आप देख सकते हो बिल्कुल वैसी आर्क बनी है जैसे वहाँ पर दी हुई है। इसी तरह से इन दोनों में भी आप क्या करोगे, जो लास्ट वाला पॉइंट होगा वहाँ पर और इसमें जो फोर सेंटीमीटर होगा वहाँ से जाके आप ऐसी ही आर्क वहाँ भी ड्रॉ कर सकते हो और बिल्कुल ऐसी ही आर्क वहाँ ड्रॉ होगी जैसी यहाँ पर बनी है। सो, इस तरह से आप इन क्वेश्चंस को कर सकते हो। सो, सबसे पहले तो जैसे हम नॉर्मली करते हैं, एट सेंटीमीटर का आपको क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ करनी है, देन ए और बी पर आपको परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, ड्रॉ परपेंडिकुलर, और ए वाले पे डी मार्क करेंगे, बी वाले पे सी मार्क करेंगे। एंड लेंथ कितनी होगी, एट एट सेंटीमीटर, और सबको ज्वाइन कर देंगे तो ये मिल जाएगा। जो भी एक्स्ट्रा चीज़ है वो आपको साथ साथ इरेज करते रहना है। नाउ मार्क पॉइंट, अब फिर से जैसे हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में किया है बिल्कुल वैसा ही यहाँ पर हमारा होने वाला है। Mark point E F G H A B B C C D पर रिस्पेक्टिवली, जैसे हमने अभी किया फोर फोर सेंटीमीटर पर। अब एक्सटेंड एच एफ, जो एच एफ है आपका उसको आपको क्या कर देना है, एक्सटेंड कर देना। ये देखो यहाँ से इधर भी और इधर भी दोनों तरफ आपने एक्सटेंड कर दिया। सेम आई जी को भी आपको एक्सटेंड कर देना है। सच डेट एफ आई, ये कितना आएगा आपका फोर सेंटीमीटर, और ये भी आपका हो जाएगा फोर सेंटीमीटर। ठीक है, सेम इसी तरह से ये भी आपका फोर सेंटीमीटर होगा और नीचे जो एक्सटेंड किया है वो भी फोर सेंटीमीटर होगा। सो इस तरह से आपको क्या कर देना है, एक्सटेंड करना है उसे। देन विद, अब ये आपकी क्या है, के आई जे एल, ये आपके बन गए, ये हो गई आपकी रेडियस। ठीक है, आपकी रेडियस है। अब यहाँ से यहाँ तक की रेडियस लेनी है और इधर ड्रॉ करना है। सेम यहाँ से यहाँ तक की रेडियस लेनी है और यहाँ पे ड्रॉ करना है। ठीक है, as centre and the radius equal to the B I. ठीक है, रेडियस क्या हो जाएगी आपकी, बी आई हो जाएगी। ड्रॉ आर्क, उसके बाद में आपको आर्क ड्रॉ करने हैं। तो ये वाली, ये वाला जो पार्ट है वो आपका रेडियस हो जाएगा, जब हमने इसको यहाँ से मैच किया था ये आपका रेडियस हो जाएगा। अब जो ये रेडियस है ये आपका सेंटर है, यहाँ से इतना आप कंपास ओपन करेंगे। देन ये जो पॉइंट्स हैं, जो लास्ट पॉइंट है, ये वाला पॉइंट हो गया, ये वाला पॉइंट हो गया, एंड देन ये वाला पॉइंट है, इन पॉइंट से आपको ये आर्क ड्रॉ कर देनी है यहाँ पर। और आपका जो फिगर है, जो एक्स्ट्रा पॉइंट है, उसके बाद में आप सबको वो जो एक्स्ट्रा लाइन्स है उनको कर देना ड्रॉ, और आपको जो आपको फिगर चाहिए वो मिल जाएगी। सो, आज हम करने वाले हैं इतना ही। अभी तक अगर कोई डाउट है तो आप बता सकते हैं। That's all for today and please like share and subscribe. Thank you.